Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे banking financial awareness. Banking awareness जो कि बैंकिंग से रिलेटेड, फाइनेंस से रिलेटेड जो न्यूज़ होता है उसके बारे में हम बात करेंगे। ये जुलाई फर्स्ट वीक का है, 1 से 7 जुलाई तक के बीच का जो Banking Financial Awareness है उसके बारे में हम बात करेंगे। आपके एग्जाम RRB PO Gramin bank, PO Gramin bank assistant, उसके बाद फिर और भी जो एग्ज़ाम है IBPS clerk, उन सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये Banking Awareness. ठीक है, तो Banking Awareness के बारे में हम बात करेंगे। और कल ही इस चैनल पे जुलाई फर्स्ट वीक का current affairs अपलोड किया गया, उस वीडियो को आप जरूर देखें। उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, July current affairs first week, उसे आप जरूर देखें। तो current affairs हर एग्जाम के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो आज हम बात करेंगे इसमें Banking Financial Awareness जुलाई प्रथम सप्ताह का फर्स्ट वीक का। तो स्टार्ट करते हैं इसको। फर्स्ट क्वेश्चन, पहला सवाल है, as per World Bank report migration and development brief India, sorry migration and development brief, India received how much remittance in 2023? तो 2023 में भारत को कितना रेमिटेंस मिला? जो रेमिटेंस होता है, इन जो बाहर से जो पैसे और इनकम भेजे जाते हैं इंडिया में, रेमिटेंस उसको कहा जाता है। तो वर्ल्ड बैंक के रिपोर्ट के अनुसार, migration and development brief report है, तो भारत ने कितना उस 2023 में रेमिटेंस पाया? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, 120 बिलियन डॉलर, यानी 120 बिलियन डॉलर भारत को रेमिटेंस मिला 2023 में। नंबर वन पे भारत ही है। भारत ही ग्लोबली ऐसा देश है जिसको सबसे ज़्यादा रेमिटेंस मिला, क्योंकि भारत के एमिग्रेंट्स, जो भारत के नागरिक हैं, दूसरे दूसरे देशों में काम कर रहे हैं, दूसरे देशों की इकनॉमी में उससे जुड़े हुए हैं, तो वहाँ से जो अर्न किया जाता है, जो पैसा भारत भेजा जाता है, वो रेमिटेंस होता है। तो इंडिया टॉप है पूरे वर्ल्ड में, ग्लोबली टॉप रेमिटेंस रिसीवर है 120 बिलियन डॉलर के साथ। टॉप जो 5 देश है ग्लोबल रेमिटेंस में, उसमें इंडिया नंबर 1 पे है, भारत शीर्ष पे। दूसरे नंबर पे मैक्सिको 66 बिलियन डॉलर के साथ, तीसरे नंबर पे चाइना 50 बिलियन डॉलर के साथ, चौथे नंबर पे फिलीपींस और पांचवें नंबर पे है पाकिस्तान। तो ये 5 शीर्ष देश है जो ग्लोबली रेमिटेंस में टॉप पे हैं, इंडिया, मैक्सिको, चाइना, फिलीपींस और पाकिस्तान। ठीक है, डिटेल्स और देखते हैं। तो India receive 120 billion dollar remittance 2023 support by the strong labour markets in USA and Europe. तो जो ज़्यादा वर्किंग है यूएसए और यूरोप में उनके द्वारा। दूसरा पॉइंट ये है, India also receive the largest origin countries of immigrants. तो सबसे, तो भारत जो है एक ऐसा देश है जो सबसे ज़्यादा ओरिजिन है, जो दूसरे देशों में इमिग्रेंट्स जाते हैं, जो दूसरे देशों में कमाने के लिए जाते हैं, सेटल होने के लिए जाते हैं, तो वो जो नंबर है सबसे ज़्यादा भारत का है, एटी, 18.7 मिलियन के साथ। तो इतने, मतलब अभी तो ऑफिशियली रिकॉर्डेड है कि India remain as the largest origin countries for emigrants, जो दूसरे देशों में जाते हैं। दूसरे नंबर पे यूक्रेन, यूक्रेन में बढ़ोतरी हुआ है as per Ukraine Russia war के बाद से। उसके बाद है चाइना 11.1 मिलियन के साथ, मेक्सिको चौथे नंबर पे, वेनेजुएला पाँचवें नंबर पे। तो ये पाँच देश ऐसे हैं जिनमें सबसे ज़्यादा एमिग्रेंट्स, जो मतलब इस देश से जो दूसरे देशों में जा रहे हैं वो एमिग्रेंट्स हैं। तो इसमें भी भारत शीर्ष पर है। अगर आप बात करो किस देश से सबसे ज़्यादा रेमिटेंस आता है इंडिया में, तो वो है यूएसए, सबसे ज़्यादा यूएसए। दूसरे नंबर पे यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, ये है सेकंड नंबर पे, 18% account for the highest, second highest remittance from UAE to India. ठीक है, वर्ल्ड बैंक, वर्ल्ड बैंक से रिलेटेड एक न्यूज़ और है इस वीक का। World Bank approved 1.5 billion dollar for India's low carbon energy sector. Carbon energy sector के लिए वर्ल्ड बैंक यानी कि विश्व बैंक ने 1.5 बिलियन डॉलर अप्रूव किया है। वर्ल्ड बैंक की बात करें तो इसके अभी प्रेसिडेंट कौन है? अजय बंगा, जो कि पूर्व में मास्टर कार्ड से एसोसिएटेड थे। अजय बंगा इसके प्रेसिडेंट है। हेडक्वार्टर वॉशिंगटन में है। एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? 1944, 1944। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which bank launched MSME Sahaj? MSME Sahaj web based digital business loan solution for MSME, micro small medium enterprises के लिए एमएसएमई सहज किस बैंक ने लॉन्च किया है बिजनेस लोन के लिए? तो इसका आंसर होगा option B, SBI, State Bank of India. State Bank of India ने एमएसएमई सहज लॉन्च किया है। Using this facility the bank customer can avail finance loan against their GST sales invoice. GST sales invoice के बूते उन्हें बिजनेस फाइनेंस लोन मिलेगा अप टू रुपीज़ 1 लाख। तो इसका जो तय किया गया है तय राशि अप टू रुपीज़ 1 लाख इसको बिजनेस लोन मिलेगा जीएसटी सेल्स इनवॉइस के बूते, और इसका नाम है एमएसएमई सहज। आपसे एक सवाल पूछता हूँ, अभी वर्तमान में कैबिनेट मिनिस्टर कौन है MSME? Micro small medium enterprises cabinet minister कौन है? अभी जो कैबिनेट नया फॉर्म हुआ गवर्नमेंट चेंज होने के, गवर्नमेंट जो इलेक्शन के बाद, तो नए एमएसएमई मिनिस्टर कौन है अभी? Please answer in comment. Next question है एनजी ग्रुप, एनजी ग्रुप जो कि फ्रांस बेस्ड है, and which financial organisation signed loan agreement to build 400 megawatt solar power plant in Gujarat. Gujarat में सोलर पावर प्लांट बनाने के लिए एनजी ग्रुप ने और कौन सी अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्था ने लोन एग्रीमेंट साइन किया है? तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, एडीबी, यानी कि एशियन डेवलपमेंट बैंक, एशियाई विकास bank. ADB has signed with Engie group of France to solar power plant बनाने के लिए गुजरात में। The budget cost is approximately 176 million dollar, 176 million dollar है बजट आउटले कॉस्ट इसका। Solar power will generate an average of 805 gigawatt hour solar energy over the next 25 years, अगले 25 सालों के लिए। ऐसा इसका यह है कि प्रपोज जो सोलर पावर है, पावर प्लांट, ये जनरेट करेगा 805 gigawatt energy solar energy over the next 25 years, और ये जो है बजट आउटले है 176 मिलियन डॉलर।
एशियन डेवलपमेंट बैंक के प्रेसिडेंट कौन है? मसत्सुगु असाकावा। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? फिलीपींस में है, मनीला फिलीपींस में है। और टोटल मेंबर कंट्रीज़ कितने हैं? 68, अड़सठ मेंबर कंट्रीज़ है। इसमें एशियाई और नॉन एशियाई कंट्रीज़ भी एसोसिएटेड है एशियन डेवलपमेंट बैंक के साथ। नेक्स्ट है सेबी यानी कि security and exchange board of India raised BSDA basic service demat account limit to how much to boost retail investor participation. तो जो है स्टॉक मार्केट में जो रिटेल इन्वेस्टर पार्टिसिपेशन इसको बढ़ावा देने के लिए सेबी ने security and exchange board of India इसका थ्रेशोल्ड इंक्रीज किया है पीएसडी यानी कि basic service demat account limit to how much amount. तो इसका आंसर होगा ऑप्शन डी 10 लाख, 10 लाख इसको बढ़ा के किया, पूर्व में ये 2 लाख था। इसका डिटेल्स देखते हैं, इसका आंसर होगा 10 लाख। और ये जो रेगुलेशन है इसको लागू कब से किया जाएगा? 1 सितंबर 2024, सितंबर फर्स्ट 2024। The B S D A threshold was earlier 2 lakhs, पहले 2 लाख था एज पर सेबी, तो अब ये बढ़ के 10 लाख हो गया। As per SEBI the annual maintenance charge will be nil for the portfolio up to 4 lakh. 4 lakh के पोर्टफोलियो तक के लिए जो एनुअल मेंटेनेंस चार्ज है वो नील रहेगा, और लेकिन 10 लाख के लिए, 10 लाख के लिए जो चार्ज रहेगा वो रहेगा रुपीज़ 100। ठीक है, इसी से रिलेटेड एक और न्यूज़ है, सेबी ने क्राइटेरिया सेट किया है for entry and exit of stocks in derivative market. तो इसका जो थ्रेशोल्ड टाइम है वो तय किया है मिनिमम 6 मंथ। 6 मंथ। तो ये बहुत सारा डिटेल कुछ कुछ ऐसा रहता है जो स्टॉक मार्केट स्टॉक मार्केट से रिलेटेड रहता है, वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने इसमें बता दिया कि सेबी, ये टर्म आपको याद रखना है कि 6 मंथ का टारगेट, अ, सेट किया है सेबी ने for entry and exit of stocks in derivative market. The time limit for derivative segment is set for minimum 6 month. ठीक है, ये दूसरा न्यूज़ का है ये लाइन। और अभी जो क्वेश्चन है इसका आंसर होगा 10 लाख और इसको लागू किया जाएगा 1 सितंबर 2024 से। सेबी की बात करें तो इसकी पहली महिला चेयर, चेयरमैन रही हैं, अभी है वर्तमान में माधबी पुरी बुच। एस्टैब्लिश कब हुआ था? 1992, 1992 में। नेक्स्ट है which bank launched Sapphiro forex card for Indian student. Sapphiro forex card, तो इसका आंसर होगा option B ICICI. ICICI bank ने लॉन्च किया सफायरो फोरेक्स कार्ड, जो कि बहुत सारे फीचर्स और फैसिलिटीज़ के साथ है और ये वीज़ा पावर्ड है। बहुत सारे रहता है मास्टर कार्ड, कुछ रुपे पावर्ड, कुछ वीज़ा पावर्ड, तो ये वीज़ा पावर्ड प्रीपेड कार्ड है। It will support transaction in 15 currencies, अलग अलग करेंसीज में ट्रांजेक्शन को <clears throat> ये सपोर्ट करेगा। It will give the joining benefits of 15,000। और जो अदर अदर है, cashback plus free waiver of transactions of ATM in other countries. Mainly forex card क्या होता है? फॉरेन ट्रैवल कार्ड्स और जो बाहर में विदेशों में रह रहे हैं उनके लिए होता है फॉरेक्स कार्ड। तो इसका नाम है Sapphiro forex card by ICICI bank. ICICI bank के एमडी सीईओ कौन है? Sandeep Bakshi. Establish 1994, headquarter Mumbai.
तो इस कार्ड का डिटेल्स, मतलब कार्ड क्या फैसिलिटी देगा, ये कोई रिलेवेंट नहीं है पॉइंट जीरो वन परसेंट भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। बस ये आपको ध्यान रखना है कि इस कार्ड का नाम क्या है, इसको जारी किया आईसीआईसीआई बैंक ने, वीज़ा पावर्ड है, कितने करेंसी में ये सपोर्ट करेगा, पंद्रह करेंसीज में, पंद्रह करेंसीज में ट्रांजैक्शन को ये अप्रूव ये करेगा, अलाउ करेगा। कुछ और इस वीक के Banking Awareness देख लेते हैं। Which bank launched Elevate AI powered health insurance plan? इस तो आईसीआईसीआई बैंक ने लॉन्च किया है Elevate AI powered health insurance plan. Indiabulls Housing Finance renamed as Sammaan Capital Limited. तो इंडिया बुल्स का अब नया नाम हो गया Sammaan Capital. LIC raised stake in IDFC First Bank to 2.68% via private placement, जिसका वैल्यूएशन है 20.02 करोड़। नेक्स्ट है S B I and B S F, यानी कि State Bank of India and Border Security Force partner for grow with trees plantation drive in Srinagar. Next है Bandhan Bank appointed as interim MD CEO to Ratan Kumar Kesh. Ratan Kumar Kesh को इंटरिम सीईओ एमडी नियुक्त किया है बंधन बैंक ने। तो ये था आपका जुलाई फर्स्ट वीक का banking current affairs, banking and financial awareness का वीडियो, जो कि आपके अपकमिंग RRB PO clerk और भी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आप Weekly Current Affairs को ज़रूर देखें। So thank you very much for watching.